नमस्कार विकेवी न्यूज के प्राइम टाइम न्यूज में मैं शुर्या शिंदे आपका स्वागत करती हूँ आई नजर डालते हैं आज की हेड्लाइन्स पर चंदर शेखर बावन कुले की शेख हुसेन पर हुई कारवाई पर प्रतिक्रिया शेख हुसेन पर ठोस कारवाई के लिए प्याक कमिशनर को निवेदन शेखर बावन के लिए आज दिल्ली पहुचेंगे एक नाथ और फरंदिस शिने स्तेना के 14 बिजेपी के पास होंगे 28 विभाग अब खबरे विस्तार से पुर्व उर्जा मंत्री चंदर शेखर बावन कुले ने शेख हुसेन पर हुई कारवाई पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि कॉंग्रेस के शेख हुसेन ने प्रधान मंत्री मोदी जी के बारे में निंदा जनक वक्त विक्या था इस बारे में हमने गिटिक अदान पुलिस ठाने में शिकायद भी दर्श कराई थी पुलिस ने उन पर इतनी छोटी कारवाई की कि वे एक मिनिट में भारा सकी है की थी उनके व्यक्तिगत चारित्रे पर हनान होगा ऐसा वर्त वक्तत्व किया था हमने गिट्टिक अदार पुलिस ठेचर और पुलिस कमिशनर को इसका सबने जाके निवदन गिया हमारे प्रविन जटके जी के अद्यक जी के नेत्रूतों में सब गए थे हम सारे विडायक थे पुलिस ने उनके उपर कारवाई थे लेकिन इतनी छोटी कारवाई की जी वो एक मिनिट में बाहरा आ सके हमने उससे खिलाब पुलिस कमिशन को निवेदन दिया था कि इसे खुशेन पर की हुई कारवाई आपत्ति जनक है गलत है उनके उपर जो जो कलम लगाना चाहिए वो हमने अच्छे अड़ोकेट से सला लेकर सारे कलम का कोई से कोई से वक्तत्रों कैसी कैसी कलम लगती है स्टेट पे बैटने वाले सारे टाली बजा रहे थे उनके उपर क्या कलम लगती है यह सारा हमने लीगली ओपिनियन लेके उनको बताया था लेकिन आज तक पुलिस कमिशनर और पुलिस वबाक्षे तरफ से कोई कारवाई नहीं हुई है स्टेट पे जिंगीन लोगों ने टाली बजाई थी उनके उपर कारवाई करनी चाहिए एक तरफ पिछली सरकार के समय महाविकास आगाडी सरकार के मुख्यमंत्री उद्धो ठाकरे जी जो भी माजी मुख्यमंत्री उनके उपर अगर कुछ आक्षे पाले किसी ने नाकपर में पोर्ट डानी तो उनको जेल में रखा गया एक तरफ ऐसी कारवाई होती है जेल में जाने की दूसरी तरफ खुलयाम हजारों लोग के सामने शेक हुसेन मोदी जी के बारे में हमारे पंतबदान के बारे में गलत बोलते है उसके उपर कारवाई होती नहीं है ये गलत है हम फिर कमिस्णर से मिलेंगे कॉंग्रेस में ता राहूल गांदी ने शुक्रवार को एम्स में राज़त सुप्रीमो लालू यादव से मुलाकाद की उनके स्वास्त की जानकारी ली करिब आधे गंटे तक राहूल गांदी और लालू यादव की बात चित हुई राहुल गांदी ने लालू यादव के जल्द स्वस्थ होने की कामना की बतादे कि लालू यादव इन दिरों M's में भरती है लालू यादव की तबियत में सुधार हो रहा है आज दोपहर सवा बजे राहुल गांदी उनसे मिलने M's अस्पताल पहुचे थे लालू यादव से राहुल गांदी की ये मुलाकात राजनेतिक रूप से भी काफी एहम है क्योंकि राश्टपती के चुनाओं होने वाले है बता दे के आरजडी प्रमुक और बिहार के पूर्व मुख्या मंतरी लालू प्रसाद यादव का दिल्ली के M's में लाज चल रहा है उनकी बेटी मिसा भारती ने कहा कि लालू जी अब बिस्तर से उटकर बैठ सकते है सहारा देने पर वो खड़े भी हो रहे है उनके हालत अब काफी बहतर है बर्धा नदी के और जाने वाले नाले के बंध होने से कोसरसार गाओं में पानी घुज गया है जिले के वरोरा तालूका में बाड का संकट जा रही है जबकि कोसरसार ग्राम पंचायत सापता ही बाजार वशंशान घाट पानी के नीचे आ गया है बारबार निवेदन देने के बावजूद नाला साफ न करने से बाड का पानी गाओं के निचले इलागों में घुज गया है तैसिल प्रशासर ने घटना को संग्यान में लेते हुए टीम भेज दिया है भारी बारिश के कारण जिले के सभी तालूकों में पानी भर गया है चंदरपूर जिले में लगातार हो रही बारिश से गाओं के पास के नाले में पानी भर गया है और वर्धा नदी की और जाने वाले नाले को बंद कर दिया गया है जबकि कोसरकर गाव में पानी घुज गया है जिले का वरोरा तालू का बिती राज से लगातार संकट का सामना कर रहा है कोसरकर गाव में ग्राम पंचायत सापताहिक बाजार वशम्शान घाट पानी में डूब गया है ग्रामिनों के बार बार अनुरोद के बावजूद नाले को गहरा नहीं किया गया है और बाड का पानी गाव के निचले इलाकों में घुज गया है गाव पासन जो नाला गेला है त्या नाला खोलीकरन होँन त्या मुझकान बर गाव पासन जो नाला गेलेला है त्या नाला मुड़े पानी अक्सर्षा पानी गाव मादी शिरून रा लेला है त्या साथी आमाँ शाष्णा का देवडी सिंदन्ती आए कि नाला खुली करन साथी निजी उपलप्द करूंद आवा आनि जे नाला जावर ची शेत पुर्ण अक्षर्षा पुर्ण डूबले ले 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 आपन पात आओ बाजार वडी ना पुर्ण अत कै पाने भड़िलिया, आपन पावशक्ता कोशारची ग्रांपन चे सुद्धा, अक्षर्षा पाने मदी सापडलीलिया, आनि कोशारची सार नगली तील जोल पास चीशेत सुद्धा, त्या पुर्ण चे पाने मुड़े साप पर शोक व्यक्त किया है। उन्होंने कहा कि मैं अपने सबसे प्यारे दोस्तों में से एक शिंजो आबे के दुखद निधन पर स्तब्द और दुखी हुई। वो एक महान वैश्विक राजनेता, एक अद्कृष्ट नेता और एक उलेख निया प्रशासक थे। उन्होंने जपान और दुनिया को एक बहतर जगा बनाने के लिए अपना जीवन समर्पी कर दिया। शिंजो आबे के दुखद निधन पर स्तब्ध और दुखी हुँ। वो एक महान वैश्विक राजनेता, एक उत्कृष्ट नेता और एक उलेखनिया प्रशासक थे। उन्होंने जपान और दुनिया को एक बहतर जगा बनाने के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया। शिंजो आबे ने भारत जपान सम्मंदों को एक विशेश सामरीक और वैश्विक साजदारी के स्तर्प तक पढ़ाने में बहुत बड़ा योगदान दिया। आज पुरा भारत जपान के साथ दूख की इस घड़ी में शामिल है और हम इस कठिन परिस्थिती में अपने फेवरिट कालर, मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरिट डिश। पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है, वो अच्छे टेस्ट तक पहांची जाता है। सुरुची मसाले। खाने में हो रुची, तो घर लाए सुरुची। अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा, तो हर किसी की होती है। पर फंक भी तो मस्बूत होने चीए। जो देता है, Flywheel Aviation Academy Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिटूट है, जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट हॉस्पिटालिटी और टूरिजम मनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे benefits आप पास सकने हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy, gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Ghani Nagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank Nagpur. वासने मेटिंग भुल है। क्या यार। आजमी की तकलीफ को था संचो। बाहर बाहर उठो बैठो उठो उठो बैठो। तकलीफ बवासिर की है। ब्रेक के बाद आप सबका फिर से स्वागत है। आशाडी एकादशी के उत्सव में पंधरपूर के मार्ग पर चलना जीवन शक्ती का प्रतिक है। अभिनेका स्वापनिल जोशी पहली बार पंधरी वारी आकर और अपनी दादी की स्मृती को देख कर बहुत खोश हुए। और इस भावना से प्रभावित हुए। आशाडी यात्रा में पहली बार पंधरपूर बहुचे स्वापनिल जोशी। इस बार पैदल ही वाखरी से पंधरपूर बहुचे। जर तुमी वारी चाल्लाने आईउषा देख दादी तर तुमी जीवन्त नेए। कि जर तुमी वारी केली नाइं, तर तुमी मानुस नाइं, तर तुमी जीवनता नै, जर तुमी वारी चालला नै आयुष्या देख़ा दरा नीजना नीजिवनता नै, तर माझी खुब इ שמछ sett make ओध में के रहां में चे ज़ुरा जटमक रोलिए। तर ते मनने माला आठुवत नाए जेवा पसने लक्षा ते तेवा पसने करतो है तो किती वर्ष तो जाले अस्तिल तीस पस तीस वर्ष आसा ते लिलाया मनाले तर है फार आचाड है आणि माजागणी शब्द नहीं सांगाईला पांडुरंगाचे चरनी इतकीच प्रार्थ नाए कि माजागणी वारी घड़त रहो आज अरधा दिवस घडले आणि वन ओटिटी यस काय मागना मागू वेगली मागने पाउस भरपूर हो दे बली राजा सुखी रहो दे वारकर्यांचे आयुश्यात ली सगली दुख कष् महाराष्ट्रावर येनारा प्रतेक संकत भारतावर येनारा प्रतेक संकत पांडुरंगाचे कृपे नी दूर हो दे आमचे सगयांचे आयुशात सुख, शांती, भरभराट असुदे आणि थोड़ासा स्वार्थ है कि वन ओटीटी ची सुरुवात करतो भी परत-परत मुख्यमंत्री के वाहनों का काफिला प्रवास करते समय सुरक्षा के दृष्टी कोन से यातायात अवरुद्ध की जाती है हाला कि इससे बेवजर ट्राफिक जाम होता है और वाहन चालकों को परिशानी होती है इसलिए मुख्यमंत्री एक नाच्शिंदे ने निर्देश दिया है कि मुख्यमंत्री के काफिले को विशेश प्रोटोकॉल की जरूरत नहीं है उन्होंने इस मामले पर पुलीस महानिदेशक रजनी सेट और पुलीस आयुत विवेग फलसालकर से चर्चा की और इस विशेश पर निर्देश जारी किये उन्होंने मुख्यमंत्री के प्रवास मार्ग पर पुलीस का बंदोबस्त कम करके कहीं भी गाडिया अडाई ना जाय यसुनिश्चित करने के भी निर्देश दिये ये आम आदमी की सरकार है और वी आईपी से आम आदमी की प्राथमिक्ता है मुख्यमंत्री शिंदे ने समझाया मुख्यमंत्री के तौर पर मुझे लागातार यातरा करनी पड़ती है प्रवास में कोई व्यवधान ना आए इसलिए यातयात रोक ली जाती है इसलिए काफी जाम लग गया पिछले 3-4 दिनों के दोरान मुख्यमंत्री ने देखा है कि पुलीस बल पर कार्यभार बढ़ रहा है क्योंकि उनके लिए अधिक पुलीस तैनात की जारी है इसलिए लोगों को मुसीबतों का सामना करना पड़ता है जरूरी काम से बाहर जाने वाले लोग फच जाते है अगर एम्बूलेंस फच जाती है तो मरीज की जान को खतरा हो सकता है इसलिए मुख्यमंत्री का पध सम्हालने के बाद मुख्यमंत्री शिंदे की भुमिका है कि अपनी यात्रा के लिए बेवजा अन्य वाहन चालक परिशान ना हो महराश्टर में नई सरकार के गठन के बाद अब मंत्री मंदल विस्तार को लेकर अटकले शुरू हो गई है इस बीच मुख्य मंत्र एकनाच शिंदे और टिप्टी सेम देवेंद्रा पर्णविस ने गुरुवार शाम को नई सरकार चलाने के लिए मंत्री मंदल को लेकर चर्चा की महराश्ट में नई सरकार के गठन के बाद अब मंत्री मंदल विस्तार को लेकर अटकले शुरू हो गई है इसे बीच मुख्य मंत्र एकनाच शिंदे और डिप्टी सेम देविंद्र फड़नवीज ने गुरुवार शाम को नई सरकार चलाने के लिए मंत्री मंडल को लेकर चर्चा की बगावत के वक्त साथ देने वाली निर्दलिय विधायकों और चोटे दलों को एकनाच शिंदे अपने में समायो जित करना चाहते थे एकनाच शिंदे के गुट के एक नेता ने बताया कि मुख्य मंत्री एकनाच शिंदे के सामने समस्या ये है कि कुल 40 विधायकों में से 9 पिछली महाराश्ट्र विकास आगड़ी सरकार में मंत्री थे और इस तरह वो नई सरकार में अधिक से अधिक विधायकों को समायो जित करने के लिए अधिक विभागों पर जोर दे रहे है ऐसे संकेत है कि भाजपाद्वारा ग्रिह, वित, राजस्व, सहयोग और विपणन, सारवजनिक स्वास्थ, क्रिशी, उद्योग और ग्रामिन विकास जैसे विभागों पर दावा करने की संभावना है जबकि शिंदे के नेतरत्व वाले गुट को शहर विकास, लोक निर्मान विभाग, जलसन साधन और स्कूली शिक्षा विभाग मिल सकते है चिनी वायो सेना के विमान ने वास्तविक नियंतरन रेखा पर पूरवी लदाग सेक्टर में बहुत करीब से उडान भरी ये गटना जून के अंतीम सप्ता की है, जिसके बाद बारतिय वायो सेना ने भी तेज़े से प्रतिक्रिया दे थी सुत्रों ने बताया कि जून के अंतीम सप्ता में एक दिन सुबह लगवग चार बजे ये गटना हुई जब विमान को देखा गया, साथ ही ये सिमा क्षेतर में लगे स्वदेश रडार की पकड़ में भी आया भारत चिन के बीच दो वर्षों से चल रहे तनाव के बीच पूरवी लदाक में बड़ी संख्या में दोनों देशों की सेनाय तेनायत है इस बीच बड़ी खबर सामने आई है, जून महिने के आखिर में चीन के एक फाइटर प्लेन ने LSE के बहुत करीब उडान भरी थी सुत्रों ने कहा कि संभावित हवाई क्षेतर के उलंगन का पता चलने के तुरंद बात भारतिय वायू सेना भी सक्रियों हो गई सुत्रों ने कहा कि ये घटना ऐसे समय में हुई जब चीनी पक्ष पूर्वी लदाक सेक्टर की सीमा से लगे क्षेतरों में अपने लडाकू जेट और वायू रक्षा हतियारों से जुड़े अभ्यास कर रहा है चीनियों के पास बड़ी संख्या में लडाकू जेट और मानव रहित विमान है इनको भारतिय क्षेतर के पास होतान और गार गुसा में प्रमुख हवाई क्षेतर में तेनाद किया गया है पिछले दो वर्षों के दोरान इनका तेजे से विकास किया गया है गौर तलब है कि साल 2020 में चीनी पिपूल्स लिबरेशन आर्मी ने अपने सैनिकों को भारी संख्या में पूर्वी लडाक में भारतिय चौकियों के पास तेनाद कर दिया था जिसके बाद दोनों देशों की सेनायामने सामने आ गई थी सुतल ने कहा कि विमान के भारतिय चौकियों के करीब आने का मामला इस एबलिष्ट मेकनिजम के तहट उठाया गया था और इसके बाद कोई घटना नहीं हुई तो विकेवी नियूस के प्राइम टाइम नियूस में आज इतना है कल फिर मिलेंगे कुछ अन्य खबरों के साथ तब तक देखते रहिए विकेवी नियूस नमस्कार